नमस्कार। जन्म कुंडली अध्ययन। आज मैं ये जो जन्म कुंडली आपके सम्मुख लाया हूं, ये जन्म कुंडली मुझे भेजी है पुणे महाराष्ट्र से। मूल रूप से उत्तर प्रदेश वाराणसी के निवासी। ये जो जन्म कुंडली आप देख रहे हैं एक 24 वर्षीय युवक की है। दसवीं तक की पढ़ाई इन्होंने वाराणसी से पूरी की और इसके बाद आगे की शिक्षा के लिए ये इंदौर मध्य प्रदेश गए। बीटेक की पढ़ाई पूरी करते करते इनको इनका कैंपस सिलेक्शन हुआ, जॉब इनको मिल गई और जॉब करने के लिए ये पुणे महाराष्ट्र आ गए, जहां पर वर्तमान समय में ये हैं। जॉब के क्रम में इनको ऐसा लगा, और प्रत्येक युवा जो आज के इस परिवेश में कुछ नया करना चाहता है, नया सीखना चाहता है, हमेशा उसके मन में यह लालसा होती है कि मैं कुछ और नया सीखता जो कि बहुत श्रेष्ठ है। ये इनके मन में भी बात आई कि मुझे कुछ और सीखना चाहिए, कुछ और आगे मेरी पढ़ाई होनी चाहिए। और मन में यह जिज्ञासा लिए हुए इन्होंने यूके के कुछ विश्वविद्यालयों में आवेदन किया अपने आगे की पढ़ाई के लिए। इनकी पूर्व की डिग्री को देखते हुए, इनकी पढ़ाई और मार्क्स को देखते हुए, साथ ही साथ जो जॉब इन्होंने किया, इन सारी चीजों को देखते हुए वहां की कई सारी, कई सारे जो विश्वविद्यालय हैं उन्होंने इनको आकर के अपने आगे की पढ़ाई पूरी करने के लिए ऑफर दिया, जिसमें एक श्रेष्ठ जो इनको लगा एक विश्वविद्यालय का इन्होंने चुनाव कर लिया है। नौकरी से इन्होंने रिजाइन दे दी है और जून 2016 से इनके आगे की पढ़ाई यूके में प्रारंभ होने वाली है और अब ये भारत से वहां जाने की तैयारी में है। जाने से पूर्व ये अपने बारे में, अपने भविष्य के बारे में, जैसा कि प्रत्येक युवा, प्रत्येक व्यक्ति अपने भविष्य को जानने के लिए जिज्ञासु होता है, इन्होंने भी कुछ जिज्ञासाएं अपनी व्यक्त की। ये अपने भविष्य संबंधित कुछ प्रश्न, जैसा कि इन्होंने कहा, जो मैंने ये फैसला लिया, ये फैसला मेरे हित में तो होगा, मैं आगे की पढ़ाई करने के बाद, या प्रत्येक व्यक्ति ये सोचेगा कि जब ये पढ़ाई यूके से करेंगे तो भारत में पुनः जॉब करने के लिए आएंगे या वहीं पर रह जाएंगे। जानना चाहते हैं ये कि माता-पिता के साथ मेरा संबंध कैसा होगा, मेरा स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता, हड्डियों में दर्द की शिकायत मुझे हमेशा से रहती है, साथ ही साथ मेरा वैवाहिक जीवन कैसा होगा और मेरा मन बहुत चंचल रहता है। मैं कई बार प्रयास करता हूं लेकिन इसके बावजूद स्थिरता नहीं मिलती मुझको। मैं सामान्यतया बता दूं कि इस धरती पर प्रत्येक व्यक्ति, एक आम से लेकर के खास, चाहे वो जो भी हो, हर व्यक्ति का मन चंचल ही होता है, क्योंकि जब मन स्थिर हो जाए तो आप अपने आप में आप केंद्रित हो जाएंगे, और जब केंद्रित हो जाएंगे तो बाहर की दुनिया से मतलब ही आपको नहीं रह जाएगा, क्योंकि हम वैसे ही हैं, कह सकते हैं कस्तूरी कुंडली वसै मृग ढूंढे वनमाहे। हम सभी वैसे हैं, परमात्मा को बाहर ढूंढते हैं, वो जो कि हमारे भीतर है। तो जब हम, हमें हमारा मन शांत हो जाएगा, हम आत्मकेंद्रित हो जाएंगे, तो जिन बाह्य आडंबरों, जिन बाह्य वस्तुओं में हम कुछ नाना प्रकार की चीजें ढूंढते रहते हैं, उससे हमें निजात मिल जाएगी। तो ये सामान्य नहीं है, बड़े-बड़े संतों के लिए भी ये मुश्किल रहा है अपने मन को अपने वशीभूत रखना। लेकिन विद्यार्थी जब तक उसका मन स्थिर नहीं होगा, कहते हैं ना, काक चेष्टा बकोध्यानम स्वान निद्रा तथैव च अल्पहारी गृह त्यागी विद्यार्थी पंचलक्षणम। काक चेष्टा, कौआ की तरह जो कौ-, अ, कौआ होता है वो बार बार किसी चीज को पाने की जो चेष्टा करता है, उसके अंदर जो चेष्टा होती है वो चेष्टा विद्यार्थी में होनी चाहिए। बकोध्यानम, बगुला मछली को पाने के लिए एक पैर पर पानी में खड़ा रहता है, ये उसका जो बक ध्यान है ये विद्यार्थी के अंदर होनी चाहिए। स्वान निद्रा, कुत्ते की जो निद्रा होती है बहुत हल्की होती है, उसी प्रकार की निद्रा विद्यार्थियों की होनी चाहिए। अल्पहारी और गृह त्यागी, विद्यार्थी अगर बहुत भोजन अधिक करता हो तो समझ लीजिए कि उसकी पढ़ाई नहीं होने वाली है। और गृह त्यागी प्रायः अपने घर से दूर रह करके पढ़ने वाले ज्यादा सफल हो पाते हैं, क्योंकि घर में रह करके उनकी श्रेष्ठ पढ़ाई नहीं हो पाती। तो लगभग सारी चीजें इनके अंदर ही है, घर से बाहर हैं ये, और बेहतर कर रहे हैं, अपने बल पर कर रहे हैं। तो आइए हम लोग इनकी जन्म कुंडली का अध्ययन करते हैं और देखते हैं क्या कहती है इनकी जन्म कुंडली। देखिए, ये जन्म कुंडली आपके सम्मुख है, 10 नंबर से प्रारंभ हो रही है, अर्थात मकर लग्न, मकर और कुंभ, इन दोनों राशियों के स्वामी कौन? शनि। कहां पर बैठे हैं? तो अपने से एक घर पहले, जहां पर आप इस कुंडली में ये 9 नंबर देख रहे हैं, कुंडली का 12वां घर, द्वादश स्थान, लग्नेश 12वें घर में किसके साथ बैठे हैं? तो शुक्र के साथ। ज्योतिष कहता है कि शुक्र अगर किसी भी व्यक्ति की कुंडली में 12वें भाव में, द्वादश भाव में हो, आप भी अपनी कुंडली को देखिए, तो सामान्य परिवार में जन्मा जातक भी इस योग के चलते अत्यंत सौभाग्यशाली हो जाता है। फिर लग्नेश का वैसे तो 12वें घर में होना श्रेष्ठ नहीं, क्योंकि यह अवयोग है, परंतु शनि जो कि 12वें भाव में होकर के श्रेष्ठ सफलता दिलाते हैं, कोई नुकसान नहीं करते, तो यह भी एक श्रेष्ठ स्थिति बनी। आगे देखिए, शुक्र जो कि इनकी कुंडली में बारहवें घर में बैठे हैं, वो शुक्र जो विदेश यात्राओं के कारक माने जाते हैं, वर्तमान में उन्हीं की महादशा इनको चल रही है और इनकी कुंडली में ज्ञान भाव, जहां पर आप इस कुंडली में ये दो नंबर देख रहे हैं, कुंडली का पंचम स्थान ज्ञान का भाव, शुक्र पंचमेश और दशमेश यानी कि कर्म स्थान, जहां पर आप इस कुंडली में ये सात नंबर देख रहे हैं, पंचमेश और कर्मेश शुक्र बारहवें घर में बैठे हैं और वर्तमान में उन्हीं की महादशा इनको चल रही है। देखिए इनकी कुंडली की स्थितियों को। मकर लग्न, लग्न में ही राहु। सबसे पहले इनके इस प्रश्न का हल कर देते हैं कि इनका मन अस्थिर क्यों रहता है। जहां पर आप इनकी कुंडली में ये चार नंबर देख रहे हैं, कुंडली का सप्तम स्थान, चार नंबर का मतलब होता है कर्क राशि। कर्क राशि के स्वामी कौन है? चंद्रमा। चंद्रमा मन सो जाता, वेद भगवान कहते हैं चंद्रमा मन सो जाता तश्चक्षुः सूर्यो अजायत। चंद्रमा है मन का अधिपति और वो कैसा है? तो यहां पर देखिए केतु के साथ बैठा हुआ है और केतु के साथ बैठ करके उसने ग्रहण नामक दोष का निर्माण कर दिया। और ग्रहण दोष जब चंद्रमा को लगे यानी मन को जब ग्रहण लगे तो जातक का मन अस्थिर होना स्वाभाविक है। तो इस प्रश्न का हल कि ग्रहण के चलते मन अस्थिर है। मान लीजिए कि कोई भी ऐसा जातक जो जिनकी कुंडली में चंद्रमा पीड़ित है, शनि से पीड़ित है, राहु से पीड़ित है या किसी और कारणों से वो पीड़ित है, तो जाहिर सी बात है कि जातक का मन अस्थिर ही होगा। उसके लिए किया क्या जाए? ऐसे प्रत्येक वो जातक जिनकी कुंडली में चंद्रमा वीक है, कमजोर है, उसका मन अस्थिर कर रहा है, ऐसे लोग सूर्य को बलि बनाएं, क्योंकि सूर्य अगर बलवान हो जाए तो सूर्य आत्मविश्वास है। अगर किसी व्यक्ति का आत्मविश्वास श्रेष्ठ अवस्था में पहुंच जाए तो वो मन को अपने वश में कर सकता है। तो इनकी कुंडली में सूर्य पर दृष्टि डालिए, जहां पर आप इस कुंडली में ये आठ नंबर देख रहे हैं, कुंडली का एकादश स्थान, आय का भाव, यहीं पर सूर्य और बुध की युति लगी हुई है। वैसे तो बुधादित्य योग एक सामान्य योग है, परंतु कुंडली में लग्न में लग जाए, दसम भाव में हो, भाग्य स्थान में और एकादश स्थान में हो, तो ये श्रेष्ठ राजयोग जैसा लाभ देने लगता है। और फिर इस बुधादित्य योग की दृष्टि कहां पर पड़ रही है? तो ज्ञान के भाव पर। सूर्य मंगल के घर में बैठे हैं श्रेष्ठ। और देखिए इनकी कुंडली में कई एक ग्रह जो कि जिस भाव में वो कारक होते हैं वहां पर बैठे हुए हैं। देखिए कैसे मंगल को दसम स्थान में सबसे बेहतर कारक ग्रह माना गया है। इनकी कुंडली में देखिए, जहां पर आप ये सात नंबर देख रहे हैं मंगल, यहां पर बलवान होकर के बैठे हैं शुक्र के घर में। यहां पर मंगल को सबसे कारक माना गया है। जातक अपने पूरे परिवार का नाम रोशन करने वाला होता है। साथ ही साथ सूर्य को एकादश स्थान में और दसम भाव में पूर्व पूर्ण कारक माना गया है। सो सूर्य इनकी कुंडली में एकादश स्थान में पूर्ण कारक, शुक्र को बारहवें भाव में कारक माना गया है, वो शुक्र इनकी कुंडली में बारहवें भाव में पूर्ण कारकत्व के साथ बैठा है। शनि को भी पूर्ण बलाबल प्राप्त है जहां पर वो बारहवें घर में बैठे हैं, क्योंकि उनकी दृष्टि षष्ठम स्थान पर रोग, रिपु और ऋण भाव पर होती है। ऐसे जातक के अगर शत्रु होते भी हैं तो वो कुछ नुकसान नहीं पहुंचा सकते। तो इनकी कुंडली में ग्रहों को देखने के बाद एक बात तो साफ-साफ समझ में आई कि सारे ग्रह जहां पर हैं वो पूर्ण कारकत्व के साथ हैं। शिक्षा का जो विशेष कारक ग्रह है वो है गुरु, वो इनकी कुंडली में षष्ठम स्थान में, जहां पर आप ये तीन नंबर देख रहे हैं, बैठे हुए हैं। गुरु का षष्ठमस्थ होना निश्चित रूप से ज्ञान के क्षेत्र में जितना ये बेहतर करेंगे उसमें कई बार वो कमियां ले आएगा। लेकिन चूंकि मैंने पहले ही कहा कि जहां चंद्रमा कमजोर हो रहा हो, गुरु कमजोर हो, वहां सूर्य को बलि बनाइए। अगर राजा बलवान हो जाए तो बाकी के और सदस्य कमजोर भी हों तो काम चल जाएगा। हालांकि मैं पुनः बता दूं कि गुरु अपने आप में एक ऐसे ग्रह हैं जिनकी संप्रभुता को कोई कम नहीं कर सकता या उनकी कमी को कोई पूर्ण नहीं कर सकता, चाहे वो कोई और ग्रह हो। लेकिन सूर्य राजा है और उसको बलि बना लिया जाए तो इन कमियों को दूर कर सकते हैं। इनकी कुंडली में सूर्य अष्टम स्थान का मालिक है। सूर्य अष्टम स्थान का मालिक है जो हड्डियों का कारक माना जाता है। वो सूर्य इस कुंडली में आप देखिए कहां पर बैठा है, एकादश स्थान में, और उस सूर्य पर केतु की दृष्टि पड़ रही है। उस सूर्य पर केतु की दृष्टि होने से, केतु की पांचवी दृष्टि होने से जातक को हड्डियों से संबंधित समस्याएं, या जैसा कि इन्होंने बताया कि कई तरह की दर्द की शिकायतें मुझे बनी रहती है, रीढ़ की हड्डियों में समस्याएं मुझे बनी रहती है, तो उसका प्रबल कारण हुआ सूर्य पर केतु की दृष्टि। और यही सूर्य चंद्रमा को राहु ने, माफ करिएगा, चंद्रमा को केतु ने, और वही केतु सूर्य को भी अपनी पांचवी दृष्टि से देखने के चलते इन दोनों को कहीं ना कहीं कमजोर कर रहा है, जो वो जातक के आत्मविश्वास को भी कमजोर करेगा। यही दोनों माता और पिता के कारक हैं। सूर्य पिता का कारक और चंद्रमा माता का कारक। कुंडली का दसम भाव पिता का, कुंडली का चतुर्थ स्थान माता का। इन दोनों कारक ग्रहों का केतु से संबंध होना दो बातें बता रहा है। या तो जातक अपने माता पिता से दूर रहेगा और वहीं से रह करके उनकी सेवा करेगा, अथवा ये केतु माता और पिता के स्वास्थ्यों में भी अनियमितता ले आएगा, उनके स्वास्थ्य को कमजोर करेगा। आगे देखिए, उच्च शिक्षा, कोई भी व्यक्ति शिक्षा पहले ग्रहण करता है, फिर इसके बाद उच्च शिक्षा। तो कुंडली में पंचम स्थान को शिक्षा का भाव और उच्च शिक्षा का भाव नवम स्थान को, यानी कि पांचवें से पांचवा नवम स्थान भाग्य स्थान, जहां पर आप इस कुंडली में ये छह नंबर देख रहे हैं, ये उच्च शिक्षा का घर है। इस घर का मालिक यानी कि नौमेश भाग्येश कहां पर बैठे हैं, तो एकादश स्थान में, आय के भाव में। यह भी श्रेष्ठ स्थिति। यह तय है कि जातक जिस शिक्षा के, जिस उच्च शिक्षा की खोज में जा रहा है वो इसे प्राप्त भी होगी, और साथ ही साथ इस जातक का विकास श्रेष्ठ होगा कि वो भारत से बाहर अगर रहता है, क्योंकि लग्नेश बारहवें घर में बैठे हैं। तो जातक का विकास वैसे तो जन्म स्थान से दूर, यह जरूरी नहीं कि वो पाश्चात्य देश में ही जाकर के सफल हो, परंतु जन्म स्थान से दूर ही वो श्रेष्ठ सफलता हासिल करता है। तो इसमें भी कोई संशय नहीं रहा कि अगर ये भारत से बाहर जाकर के वहां जॉब भी करने लगते हैं तो इनके लिए श्रेष्ठ ही रहेगा। यहां कुंडलियों में हम लोगों ने देखा कि कमियां मात्र कुछ एक सामान्य सी, जैसे कि चंद्रमा को ग्रहण लगना, सूर्य पर केतु की दृष्टि, ये सामान्य कुछ छोटे छोटे दुर्योग, अलावा इसके एक गुरु का षष्ठम भाव में होना, पढ़ाई के क्षेत्र में या पढ़ाई से संबंधित जितना श्रेष्ठ लाभ जातक को मिलना चाहिए उसमें कमी लाता है। अब हम लोगों को यह विचार कर लेना चाहिए कि इनका आने आगे का जो भविष्य है वो कैसा रहेगा। देखिए, इनकी कुंडली में भाग्य स्थान का मालिक एकादश स्थान में है, सो भाग्य की ये बलि है। पराक्रमेश बृहस्पति छठवें भाव में है और उनकी दृष्टि, उनकी सातवीं पांचवी दृष्टि पहले तो karm स्थान पर, सातवीं दृष्टि द्वादश स्थान पर और नौवीं दृष्टि धन भाव पर पड़ रही है। जातक के पास karm भी श्रेष्ठ, उसका जो विदेश जाएगा वहां भी उसको श्रेष्ठ सफलता, क्योंकि गुरु की दृष्टि अमृतमयी होती है, तो वो भी श्रेष्ठ रहने वाला है। कमियां इन सब चीजों में कहीं नहीं है। दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो देखा जाए तो ये जन्म लग्न से नहीं, चंद्र लग्न से अवश्य मांगलिक है। सप्तम स्थान में चंद्रमा और केतु का ग्रहण लगा है, अतः उचित होगा कि जब भी विवाह करें कुंडली का मिलापक कर लें और इसके बाद करें तो दाम्पत्य जीवन पूर्ण सुखद रहेगा। स्वास्थ्य संबंधित जो समस्याएं हो रही हैं आपके जीवन में, मैं उसके लिए, और बाकी आपका मन स्थिर हो, भविष्य में आप जहां भी रहें वहां श्रेष्ठ सफलता हासिल करें, इन सारी चीजों के लिए मैं कुछ उपाय आपको बता देता हूं। इन उपायों का अनुसरण कीजिए, आपको श्रेष्ठ लाभ होगा। सबसे पहले तो चंद्रमा कमजोर है, ग्रहण लगा करके बैठा है, तो ग्रहण दोष की शांति सूर्य कवच के साथ भाग्योदयकारी बीशा यंत्र, इन तीनों यंत्रों का निर्माण करा करके गले में धारण करिए। नियमित भगवान सूर्य को जल अर्पित करिए और आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करिए। सूर्य का जो नमस्कार होता है, वो नमस्कार, सूर्य का जो द्वादश नमस्कार होता है वो अवश्य करिए, क्योंकि उससे आपके हड्डियों में जो दर्द की शिकायत हो रही है वो अपने आप दूर हो जाएगी। आप भारत से बाहर जा रहे हैं, वहां की स्थिति जैसी भी हो, अगर आपको वहां पर कोई मंदिर मिलता है, पूजा की स्थिति आपको प्राप्त होती है, तो भगवान शिव का कोई आसपास मंदिर मिल जाए तो उनका या तो दर्शन या पूजन जो आपसे सुलभ हो वो अवश्य करिए। सूर्य को जल देना छोड़, अगर हो सके तो अवश्य करिएगा। कई बार लोगों के मन में यह संशय होता है कि हम किसी अपार्टमेंट में रहते हैं, वहां सूर्य दिखाई ही नहीं पड़ते। इस भ्रम को मन से निकालिए। सूर्य को अर्घ देने के लिए ये लोगों ने मन में भ्रम डाल दिया है। सूर्य को अर्घ देने के लिए सूर्य को देखने की कोई आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि शास्त्र में साफ साफ नियम वर्णित है कि सूर्यार्घ देने का सर्वश्रेष्ठ नियम वो है जब आकाश में लालिमा और तारे तारा जो है कुछ दिखाई पड़ रहे हों। और गौर से समझिए, जहां आकाश में तारे दिख रहे हों वहां सूर्योदय हुआ नहीं होता, यानी लालिमा हल्की हल्की होती है। यह वक्त होता है गर्मी के मौसम में लगभग साढ़े चार बजे का, तो सूर्योदय तो वहां होता ही नहीं है। इस सारे मन के भ्रम को दूर करिए। सूर्यार्घ प्रत्येक व्यक्ति किसी भी अवस्था में, आप अपार्टमेंट में रहते हैं, अपने कमरे में पूर्व की तरफ मुंह करके दीजिए। यह ध्यान रखिए, प्रायः लोगों को मैंने देखा है कि सूर्य का अर्घ तुलसी के पौधे में डालते हैं, यह भी गलत है। तुलसी तो स्वतः साक्षात भगवती है, तो किसी और देवता का जल किसी और के माथे कैसे, तो यह गलत है। कहीं भी, भी आपको जब सूर्यार्घ देना है तो किसी सामान्य पौधे पौधा ले लें, गमला ले लें, उसमें सूर्य को अर्घ दीजिए, यही श्रेष्ठ होगा। तो सूर्य को अर्घ देना न छोड़ें, सूर्य का जो नमस्कार है वो अवश्य करिए, दर्द से आपको राहत मिल जाएगी। साथ ही साथ अपने पराक्रम पर पूरा भरोसा करिए और आगे बढ़िए। इस कुंडली में सफलताओं की कमी नहीं, आप अपने कुल का नाम रोशन करने वाले हैं। निश्चित रूप से आप ऐसा कर सकेंगे। आप भारत से बाहर जा रहे हैं, निश्चित जाएं। वर्तमान में शुक्र में राहु का अंतर है, सो सावधानी बरतिएगा। अपने आसपास के जो लोग हैं, वैसे तो आप मकर लग्न के हैं, मकर लग्न के लोग दार्शनिक प्रवृत्ति के होते हैं और सब किसी को मिलाकर के ही चलने वाले होते हैं, परंतु कर्क राशि है आपकी, थोड़ा मन भावुक, कल्पनाशील, बहुत जल्दी किसी से जुड़ जाना। हमेशा लोग गलती क्या करते हैं कि किसी से बहुत जल्दी जुड़ जाते हैं और उसके अच्छे बुरे इन सारी चीजों को जानने लगते हैं और यही सारी समस्याओं की जड़ है। अतः जिससे भी जुड़िए एक सामान्य मित्रता रखिए। बहुत ज्यादा गहराई से जब किसी के भीतर आप जुड़ जाते हैं तो समस्याओं का निर्माण होना शुरू हो जाता है। इससे अवश्य बचिए। श्रेष्ठ जिंदगी है और श्रेष्ठ सफलता आपको हासिल करने वाली है, मिलने वाली है। सुनिश्चित होकर के आगे बढ़िए, कहीं कोई दिक्कत नहीं है।